नमस्कार दोस्तों कई बार हम लोग लगातार मेहनत भी करते हैं पर हमें वो सफलता नहीं मिल पहती जिसकी हम आशा करते हैं या फिर कुछ न कुछ समस्याएं जिन्दगी में समानांतर चलती रहती हैं और चाह कर भी हम उन समस्याओं से दूर नहीं हो पाते हैं पर हम अपनी जीवन शैली में सुधार कर काफी हद तक उन समस्याओं का निराकरण कर सकते हैं। आज मैं अपने वीडियो के माध्यम से उनी छोटी छोटी बातों के बार में बताऊंगा, जिन्हें बदल कर हम अपने जीवन में बदलाओं ला सकते हैं। वास्थ और रसोई, कलश चोटे पात्र को घर में बने पूजा इस्थल या मंदिर के इशान कोण में हमेशा जल से भर कर रखें। ऐसा करना घर में रहने वाले लूगों के लिए शुब माना जाता है। घर के मुख्य द्वार के पास कभी भी कुणे दान न रखें। कहा जाता है कि ऐसा करने से आपके पडोसी आपके शत्रु बन सकते हैं। सोर्यास्त के समय किसी को भी दूद, दही या प्याज न दें। ऐसी मानता है कि इससे घर की बरकत और सुक, सम्रद्धी, समाप्त हो जाती है। रसोई में रात को जूठे बरतन नहीं छोड़ने चाहिए। अगर आप रात में बरतन साफ नहीं कर सकते तो उन्हें सिर्फ पानी से ठोकर रख दें। इससे धन हान होने से बचेगी। रात को सोने से पहले घर की रशोई में एक बाल्टी पानी भरकर रखें। इससे कर्ज से मुक्त मिलती है। साथ ही बात्रूम में बाल्टी में पानी भरकर रखेंगे तो जीवन में उन्नत के रास्ते खुलते जाएंगे। बिस्तर पर बैट कर कभी खाना नहीं खाना चाहिए। इससे घर में अशानती फैलती है और घर में रहने वाले सदस्यों पर कर्ज चड़ने की संभावना बनी रहती है। तो मित्रों कैसा लगा आपको मेरा आज का ये वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको ये पसंद आया होगा। अगर आप पहली बार मेरी इस चैनल पर आये हूँ तो कर पैसे सब्सक्राइब करें और अपने इस्ट मित्रों से शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।